स्टूडेंट्स अब देखिए एक्जामपल 14 क्या स्टेटमेंट आपके पास एक्जामपल 14 की आपको क्या प्रूव करना है E ρो कैप का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टाइम कितना आएगा आपके पास फाई E फाई कैप ठीक है E ρो कैप और E फाई कैप आपके पास क्या है रो और फाई का मतलब आपके पास क्या है रो फाई और आपका जेड सिलेंडरिकल कोर्डिनेट में जो आपके पास युनिट वेक्टर्स होंगे उसका अगर आप डेरिवेटिव निकालोगे तो e rho का जो derivative आएगा वो किसके equal आएगा phi e phi cap के equal आएगा और अगर आप e phi cap का derivative with respect to time निकालोगे तो वो कितना आएगा आपका minus phi dot e cap dot ठीक है जहाँ पर dot किसको represent करेगा आपका time के respect में जो derivation होगा function का उसको note करोगे आप dot से ठीक है तो देखो कैसे करोगे derivative निकालना है with respect to time किसका e rho cap का और आपको पता है कि जो आपका e rho cap होता है उसकी value कितनी होती है आपकी cos phi i plus sin phi j ठीक है यह चीज हम कर चुके है e rho की value आपकी यह और e phi cap की value कितनी होती है आपके पास minus sin phi i plus cos phi j ठीक है अब e rho भी आपके पास e phi भी आपके पास इसका derivative with respect to time निकाल सकते हो कैसे निकालोगे देखो d by dt of e rho cap कितना आजाएगा आपके पास इसका derivative with respect to time तो कर दो इसका derivative देखो कितना आएगा cos phi का derivative कितना होता है minus sin of phi और phi का derivative with respect to time कितना आजाएगा आपके पास 5 dot आजाएगा I आपका as it is ठीक है plus sin phi का derivative कितना आजाएगा आपके पास cos phi और phi का derivative कितना आजाएगा आपके पास 5 dot क्योंकि time के respect में निकालते हो इसने क्या लगा दिया dot लगा दिया J आपका as it is अब दिखो 5 dot क्या आजाएगा दोनों में से common आजाएगा common लोगे तो कितना बचेगा आपके पास minus sin phi i plus cos phi j अब ये value देखो किसकी है आपके पास e phi cap की तो कितना आजाएगा आपके पास 5 dot e phi cap यही आपको क्या करना था प्रू करना था अब क्या करोगे derivative निकालोगे e phi का with respect to time e phi की value कितनी है आपके पास ये इसका derivative निकाल दो with respect to time कितना आएगा आपके पास d by dt of e phi cap this is equal to करदो इसका derivative minus आपका as it is sin phi का derivative कितना आएगा cos phi और phi का derivative phi dot i as it is cos phi का derivative with respect to time निकालोगे कितना आ जाएगा आपके पास sin phi आएगा और minus का आएगा ठीक है phi का derivative phi dot j आपका as it is phi dot भी common minus भी common कितना आ जाएगा आपके पास minus phi dot common ले दिया यह आपके पास बचेगा cos phi i minus minus plus sin phi j और यह किसके equal है आपके पास यह आपका e rho cap के equal है तो यह आपका कितना आ गया, minus e5 dot e rho cap, यही आपको क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है, अब देखो e rho e5 तो आपके पास यह होते हैं, ez कितना होता आपके पास, ez कितना होता आपका, unit vector k, अगर ez का derivative with respect to time निकालोगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे 1 है, 1 का मतलब कौन स्टेंट, तो कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा, ez का derivative with respect to time, तो यह था आपके पास, example 14, ठीक है, अब example 15 देखो, देखें student, example 15 की क्या statement आपके पास, express velocity v and acceleration a of particle in cylindrical coordinate, कि आपको कोई एक पार्टिकल है, उसकी velocity और acceleration को cylindrical coordinate में express करना है, ठीक है, तो देखो, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए, कि velocity और acceleration आपका होता क्या है, हमने जो volume इंटिगर निकाला था, उसमें भी किया था, कि आपके पास जो velocity होती है, वो क्या होती है, अगर मालो, r आपके पास position vector है, तो velocity क्या होती है, rate of change of position, तो यह आपका हो जाएगा, dr by dt, ठीक है, और आपके पास acceleration कितना होता है, आपका, acceleration होता है, rate of change of velocity, या double rate of change of displacement vector, means आपका ए क्या हो जाएगा, या तो dv by dr, dv by dt, या फिर कितना हो जाएगा, d2r by dt square, ठीक है, तो यह आपके पास velocity और acceleration का formula है, तो इसके लिए हमने क्या माल लिया, velocity और acceleration निकालने के लिए, कि r आपके पास कोई position vector है, किसी point p का, r अगर position vector है, तो r कितना हो जाएगा, आपके पास xi plus yj plus z की, ठीक है, अब देखो आपको जो expression चाहिए, वो किसमें चाहिए, cylindrical coordinate में चाहिए, तो r की जो expression है, उसको किसमें change कर दोगे, cylindrical coordinate में, cylindrical coordinate में change करना आपको आता है, क्या होता आपके पास, x की value कितनी होती है, rho cos of 5, y कितना होता आपके पास, y होता आपका r sin 5, y क्या होता आपका, rho sin 5, और z कितना होता आपके पास, z, ठीक है, ये तो आपके पास x, y, z होते हैं, अब x, y, z तो आपके आजाएंगे, किसमें, cylindrical coordinate मे बट i, j, k को भी तो change करोगे न, cylindrical coordinate में, इनको change करने के लिए किसका use करोगे, जो cylindrical coordinate में आपके पास unit vectors होते हैं, उनका use करोगे, और आपको पता है कि उनका relation क्या होता आपके पास, आपका होता है, यह e rho phi कितना होता आपका, cos of phi i plus sin of phi j, ठीक है, e phi cap कितना होता आपके पास, minus sin phi i plus cos phi j, अब देखो आपके पास दो equation है, इन दोनों को solve करके आपके पास i, j की value आजाएगी, i और j की जो भी value आएगी वो इसमें put कर दोगी, अब k की value के लिए किसका use करोगी, e rho तो आपका यह होता है, e phi आपका यह होता है, और e z कितना होता आपके पास, vector k, तो k vector की जगए पर क्या लिख दोगे, e z cap, इन दोनों को solve करके किसकी value find out कर लोगे, i और j की value find out कर लोगे, अब i, j की value भी आपके पास आगी, k की value भी आपके पास आगी, x, y और z की value आपके पास यह है, यह सारी values अगर आप इसमें put कर दोगे, तो आपके पास r की value किसमें आ जाएगी, cylindrical coordinate system में आएगी ठीक है फिर r की जो भी value आ जाए आपके पास cylindrical coordinate system में उस r का अगर आप derivative ले दोगे with respect to t तो आपके पास velocity आ जाएगी और अगर उस r का 2 times derivative ले दोगे with respect to t तो आपके पास क्या आ जाएगा acceleration आ जाएगा ठीक है यही आपको क्या करना था find out करना था तो देखो कैसे करोगे इसको जब आप i, j, k और x, y, z की value r में put करोगे तो आपके पास जो r आएगा वो क्या आएगा तो देखो r की value कितनी आ जाएगी आपके पास ये आ जाएगी अब आपको क्या find out करना है velocity तो velocity क्या होती है आपके पास dr by dt चीक है इसका derivative कर दो with respect to t कितना आएगा आपके पास देखो rho का derivative with respect to t कितना आएगा d rho by dt e rho cap आपका as it is rho as it is d, e, rho, cap और इसका derivative with respect to t अब यहाँ पे कितना आएगा आपके पास dz by dt और E Z cap आपका as it is जब आप E Z का derivative with respect to time निकालोगे तो देखो पिछे किया था 14 एक्जामपल में इसकी value कितनी आ जाएगी 0 तो ये आपके पास किसकी value आगी V की value आगी आप पिछले इसमें एक्जामपल में 14 थ में हमने किया था कि जो आपके पास E row का derivative with respect to time होता है उसकी value कितनी होती है आपके पास 5 dot E 5 cap ठीक है कर दो इसकी value पुट कितना आ जाएगा देखो रो का derivative with respect to time क्या लिख सकते हो इसको row dot और आपका E row cap as it is row आपका as it is और इसकी value क्या कर दी 14 एक्जामपल से ये put कर दी plus Z dot आपका as it is E Z cap आपका as it is तो ये तो आपके पास आगी velocity अब अगर आपको क्या निकालना है acceleration तो acceleration क्या आ जाएगा इसका double derivative कर दो वो आपके पास acceleration की value आ जाएगी ठीक है तो इस type के questions दे रखे हों आपको कि आपको velocity और acceleration find out करना तो position vector मान के चलोगे cylindrical में पुछे तो इन सब को cylindrical में change कर दो और अगर आप से सिधा cartesian में पुछे तो सिधा direct value निकाल दो बस एक चीज ध्यान रखना कि अगर cylindrical coordinate में पूछता है आपका तो X, Y, Z को भी change करोगे और I, J, K को भी change करोगे X, Y, Z को तो इस transformation की help से change करोगे और I, J, K को किसकी help से change करोगे जो आपके unit vector होते हैं cylindrical coordinate system में उनकी help से क्योंकि I, J, K की जगह पे आपके क्या आने चाहिए E row cap, E five cap और ये आने चाहिए ठीक है तो इस तरह से करोगे आप in questions को ठीक है